हलो एब्रीवन, स्वागत है आप सब का हमारे चैनल आर्टेज लाइफस्टाइल आज के व्लॉग में हम अन्बॉक्स और रिव्यू करने वाले हैं 2021 का नया Amazon Fire Stick इस व्लॉग में मैं आपको बताने वाली हूँ कि इस साल 2021 में Amazon Fire Stick में क्या नया आया है और खर में दो Fire Stick होने के बावजूद मैंने एक और Fire Stick क्यों परचेस किया मेरे पास भी दो Fire Sticks अल्रेडी हैं पर मैंने ये तीसरा इसलिए परचेस किया क्योंकि ये इतना simple और hassle-free है I could no longer use the old cable TV and DTH for my third TV उपर से अलग से कोई खर्चा नहीं है Same Unlimited Internet Plan पर ही ये चल रहा है Double Benefits और Internet Plan जानने के लिए उपर दिये हुए लिंक को क्लिक करें अब बात करते हैं मैंने तीसरा Fire Stick क्यों खरीदा On an average सारे HD चैनल्स देखने के लिए मुझे पर TV 500 रुपीज पे करना पड़ता है 3 तेलेविजिन के लिए 15 रुपे पर महीना और साल का लगभग 18,000 रुपे प्रस टैक्स क्योंकि मेरे पास अल्रेडी एक Unlimited Fiber Internet Connection है इसलिए Fire Stick चलाने के लिए मुझे एक्स्ट्रा कोई भी खर्चा किसी को भी नहीं देना पड़ता Republic Day Sale पर This Is For 2,299 और मैं साल के 18,000 रुपे अपने घर में इससे सेफ कर रही है Internet TV होने की बज़े से चाहे आप कुछ recorded देखना चाहें या live आपको सारी चीजों की availability आसानी से हो जाती है अगर आप चाहें तो आप भी अपने टेलेविजिन को स्मार्ट टीवी बनाए और किसी भी एक्स्ट्रा खर्चे से बचें मैंने तो one time investment करके अपने सारे टीवी स्मार्ट टीवी बना लिए और साल के 18,000 रुपीज भी बचा लिए तो चलिए इसे unbox करते हैं तो चलिए इसे unbox करते हैं So this is the fire tv stick light इसमें चलेगा netflix, youtube, z5, mx player, boot, discovery plus, alt bajaji, prime video, geo cinema, amazon prime music, sun nxt, apple tv, euros now and saavon इसे चलाने के लिए आपको चाहिए high speed internet wifi connection और HD TV with HDMI input Price तो इसमें 2,999 का लिखा है पर Republic Day Sale में मुझे ये 2,992 का मिला अब देखते हैं इस package में हमें क्या क्या मिला इस package में मुझे मिला power adapter, USB cable, HDMI extender cable, Alexa voice remote, Amazon fire stick light, Amazon basics के 2 AAA battery और कुछ paperwork मेरे पास already एक Android TV box है, एक तो ये थोड़ा पुराना हो गया है, Amazon fire stick थोड़ा latest है और fire stick में और बहुत सारे नए features हैं जो Android TV box में नहीं है इसलिए भी मैंने एक नया fire stick order किया First time setup करने के लिए पहले fire stick light को अपने TV set से connect करें TV और fire stick को on करने के बाद सबसे पहले अपना language सेलेक्ट करें I have selected English latest fire stick में हिंदी का option भी है अब आप अपना Wi-Fi password इसमें डालें and it will be connected Screen पर लिखा आएगा configuring your fire TV Internet से connected होते ही साथ यह अपने आप latest software download कर लेगा जैसे ही यह अपना update finish कर लें आप अपने Amazon account details इसमें डाल दें Your Amazon fire stick is ready to use now अब मैं आपको इसके नए interfaces के बारे में बताती हूं यही आपका account इसके बाद आपके account settings then comes library Home में आपके channels वगेरा और find में जो भी आप ढूना चाहते हों देखने के लिए ऐसे ही करके यह live TV जितने भी live channels हैं इसमें सारे आ जाएंगे Fire TV stick light Amazon की fire sticks की सबसे basic stick है इसमें लगबक सारी fire stick के शानदार features हैं अगर आपका fire stick लेने का मन हो पर 6000 रुपय तक का आपका budget ना हो तो आप इस light को purchase कर सकते हैं अगर आपको आज का यह video informative लगा हो तो please like, share and subscribe to our channel Thank you so much for watching झाल